तुम्हारे पास तो परिवार है ना? मेरे तो कुछ बच्चे ऐसे भी हैं जो परिवार के लिए तरसते हैं। मेरे कुछ बच्चे ऐसे हैं जिनके पास अपना कहने वाला कोई नहीं है। और ऐसे बच्चों को जब मैं देखता हूँ तो मुझे भी तरस आता है, मुझे भी उन पर दया आती है। लेकिन हकीकत बात यह है कि कुछ कर्म ऐसे होते हैं जिनका फल उन्हें भी भुगतना पड़ता है। कर्म की जो लीला होती है और जो पिछले जन्म के कर्म होते हैं या जो विधि का विधान होता है, उससे तो श्री राम जी भी नहीं बच पाए। क्या श्री राम जी को पता नहीं था कि वो विष्णु भगवान के अवतार हैं? उनको पता था, लेकिन इसके बावजूद भी वो वनवास गए। क्या उनको शिक्षा नहीं आती थी? क्या उनको पूरे ब्रह्मांड का ज्ञान नहीं था? जिसको पूरे ब्रह्मांड का ज्ञान था वो गुरुकुल पढ़ने के लिए गया। जो पूरी सृष्टि को बदल सकते थे वो अपने पिता के वचन के लिए वनवास गए। जो अपनी पत्नी को खुद से भी ज़्यादा प्यार करते थे और उनको रावण के हाथों अपहरण भी होने दिया, क्योंकि ये विधि का विधान था। रावण तक पहुंचने की विधि और विधान था, और इसीलिए उन्होंने वो सब कष्ट सहे जो एक आम पुरुष सहता है। तो इसका मतलब तुम समझे, ये विधि का विधान है। अगर तुम्हें कष्ट मिले हैं तो आने वाले समय में सुख भी मिलेगा, ये सुनिश्चित है, क्योंकि दोनों ही कभी भी ज़्यादा लंबे समय तक नहीं रहते। इसलिए तुम निश्चिंत मत रहो, तुम निश्चिंत रहो, तुम्हारे दुख के दिन अब खत्म होने वाले हैं। अब तुम खुश रहो और मेरा ढेर सारा आशीर्वाद। और अभी के लिए शुभ रात्रि मेरे बच्चे।